चीन की सबसे बड़ी एक कॉमर्स कम्पनी अलिवाबा और एंट गुरूप के मालिव बैस दुनिया के 25 सबसे बड़े अमीर जैकमा करीब दो महा से लापता है अक्टूबर में शंगाई में उन्होंने विस्तिय नियामकों वे सरकारी बैंकों की आलोचना की थी उन्हें ब्याज खोर तक कह दिया था इसके बाद चीनी राश्पती शी जीन बिंग से विवाद भी हुआ था इसके बाद चीनी सरकार ने उनकी कंपनी के खिलाफ एंटी मॉनापॉली जाच की खोशना कर दी लेकिन जैकमा कहीं भी नजर नहीं आ रहे है यहां तक की सोशल मीडिया और सारजनिक कारकरमों में भी वे नहीं पहुँच रहे उन्हें अक्टूबर के अंत से दिसंबर तक ग्यारा अरब डोलर यानि 80,000 करोर से ज्यादा का आर्थिक नुकसान हो चुका है जैकमाने अक्टूबर 2020 में जिन पिंग सरकार से अग्रह किया था कि बैंकिंग परनाली में बदलाव किया जो वेपार के नए पर्यासों को दबाने का पर्यास करते हैं वेश्रिक बैंकिंग नियमों को बुजूर्गो लोगों का कलब करार दिया था झाल